Hello friends, welcome to my channel, welcome to another video, so आज का जो टॉपिक है आप लोगो थामने लेके पता चल चुका है, बहुत ही इंट्रेस्टिंग, बहुत ही वाइटल टॉपिक है, पोलार पैरट के बारे में, basically इसको पोलार ब्लू पैरट बहुत कोई बोलते हैं, बट नॉर्मली पोलार पैरट भी बहुत बट भगर होता है, जो पैरट पे नहीं रहता है, बट इसके अंदर रहता है, इस वीडियो पे मैंoplanफ़ कोई सब कुछ कुछ डिस्कस करोंगा, कितना वाटर टमपरेचर होना चाहिए, कितना पोलार पैरट आपके साथ फ्रेंडी हो सकता है, इनफेक्ट अपहलोग अगर तो मैं ऐसा भी वीडियो ले के आऊँगा जहां पर आप लोग पोलर पेरट को आप लोग फ्लारॉन के तरह ट्रेन भी कर सकते हैं, यह आप लोग को शायद बहुत कम जन को पता होगा, ब्लाड रेड पेरट या फिर पोलर पेरट पे बहुत ही इंपोर्टेंट एक डिफरें जो चीज अगर आप लोग जान लोगे, तो आप लोग भी इस मचली को बहुत साधा प्यार करोगे, क्योंकि यह बहुत दिखने में भी क्यूट होता है, और यह बहुत ही अच्छा एक पेरट फिश का ब्रीड है, नॉर्मल ब्लाड रेड पेरट से बहुत ही अलग है, और एक चीज अप लोग कोमेंशन करना चाहता हूँ, जो सबसे इंपोर्टेंट गल्ती अप लोग करते हो, कि वाई कॉन्विक्ट सिकलीट और पोलर पैरट के बीच में डिफरेंस, थोड़ा बहुत इस वीडियो पे डिसकास भी कर दूँगा, आप लोग का जो कन्फ्यूशन है, बहुत जन मुझे पूछता है कि भाई, मैं जब पोलर पैरट मेरे खर पे लेके आया था, तो तब मुझे बहुत कोई पूछ रहा था कि भाई, अब कन्विक्ट सिकलीट लेके आ चुके हो, तो बोला भाई, नहीं, ये पोलर पैरट है, दोनों दिखने में बहुत सिमि एक चीज़ का ओलवेज ध्यान रखना है, पानी का टेमपरेचर भाई, ये थोड़ा गरम पानी का मचली है, ओर मॉटर मचली है, कि इतना टेमपरेचर वगरा रखना है, सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहो, वीडियो को एंजोई करो, I think ए देख लोगे, तो मैं आप लोग को बोल सकता हूँ, ये चोटा सा क्यूट फिश को आप लोग बहुत जादा प्यार करोगे, क्योंकि ये रियली बहुत ही क्यूट मचली है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अगर आप लोग मेरे चनल पर फर्स्टाइम विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करना, और अगर आप लोग को वीडियो पर कुछ भी इंटरेस्टिंग लगा है, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को आउंगा, सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोग को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आप लोग अगर नॉर्मल ब्लाड रेट पेरट कभी भी आप लोग रखे हो, तो भाई आप लोग को पोलर पेरट और ब्लाड रेट पेरट का एक यूनिक डिफरेंस देखने को मिल ज देखा हूँ, पोलर पेरट एग्रेशिव होता है, बट ब्लाड रेट पेरट के तरह नहीं होता है, ब्लाड रेट पेरट का बहुत ही ज़ादा एग्रेशन हो जाता है, मैचियोड होने के बाद भी, बट पोलर पेरट एग्रेशन होता है, अग्रेशन रहता है, क्योंकि सि पॉलर पेरट का ग्रोथ ब्लाडरेट पेरट से कम होता है तो मैं यहाँ पर आगे चलके वीडियो पे आप लोग को पोलर पेरट का एडल्ट साइज भी दिखाऊंगा कितना बड़ा हो सकता है बट बहुत जाधा बड़ा नहीं होता है पोलर पेरट का बहुत ही इंपोर्टेंट मेरा परसनल एक खासियत मुझे लगता है पोलर पेरट बहुत ही हाड़ी मचली होता है अगर अप लोग फर्स टाइम एकुरी आप घर पे रेके आना चाते हो आप लोग के एकुरियम के बारे में जाधा कुछ पता नहीं है तो ऐसा केटेगरी का मचली रख सकते हो जो हाड़ी मचली होता है तो उसमें मचली का डेथ होने का चांसेश बहुत कम हो जाता है तो पोलर पेरट का जो सबसे खासियत इमपोर्टेंट है बहुत ही हाड़ी मचली है बढ़ आप लोग को एक चीज़ का ध्यान ऑल्वेज रखना चा तो अगर आप लोग 30 डिगरी टेंपरेचर पानी पर रखोगे तो पोलर पेरट जाधा हिल्दी रहता है यह मैं परसनली देखा हूँ नहीं तो एवरेज 28 तो 30 डिगरी सेल्सियास अगर टेंपरेचर पानी का मेंटेंड करूगे तो जाधा कुछ हेडेक वला मचली नहीं है आप लोग को जाधा कुछ मेंटेनेंस नहीं करना पड़ेगा यहां पर आप लोग देख सकते हो कितना अच्छे तरीके से रह रहा है आप लोग को कुछ हाइडिंग प्लेस दे देना है बस आप लोग उसके साथ मचली को इजीली रख सकते हो टैंक के अंदर और इसके साथ और आप लोग polar parrot के साथ आप लोग अगर blood red parrot भी रखना चाते हो रख सकते हो कोई दिकट नहीं है बट जो चीज आप लोग को मैं personal recommend करूँगा अगर आप लोग polar parrot रख रहे हो तो उसके साथ आप लोग सिवराम बगरा रख होगे तो मैं दुसरा वीडियो भी लेके तो नीचे जरूर मुझे comment करके बताना, मैं उसके उपर भी dedicated वीडियो लेके आऊँगा, वो भी बहुत ही cute मचली है, दिखने में भी बहुत cute है, बट वो polar parrot से दिखने में थोरा different है, कितना different है मैं वो दूसरा वीडियो पर discuss करूँगा, तो आज इस वीडियो पे मैं आप लोग को जो चीज बताना चाहता था, वीडियो स्टार्ट होने से पहले, बहुत कोई मुझे पूछता है कि भाई, मैं polar parrot तो लेके आचुका हूँ, बट बहुत कोई मुझे बोलता है कि ये बहुत एक convict cichlid है, देखो भाई, convict cichlid और polar parrot पे सबसे important जो difference है, दोनों का body का shape totally different होता है, अगर अप लोग को थोड़ा बहुत मचली के बारे में पता है, अगर अप लोग थोड़ा बहुत research करोगे, Google वगरे पे search करोगे, तो आप लोग एक दोनों category का difference बहुत अच्छे तरीके से आप लोगो पता चल जाएगा, मैं थोड़ा बहुत स्क्रीन में आप लोगो picture shot दिखा रहा हूँ, आप लोग देख लो दोनों का difference, बट convict cichlid और polar parrot बहुत थी अलग किसम का मचली है, और अलग features होता है, अलग features मतलब convict cichlid का जो major problem भी बोल सकते हो, बहुत जन होता है कि convict cichlid करीता है, बहुत fast breeding कर लेता है, बट polar parrot breeding तो करता है, बट convict cichlid की तरह इतना fast breeding नहीं करता है, तो मेरा favorite fish अगर मैं बोलू, तो after flower on मुझे तो polar parrot बहुत पसंद है, आसकर पसंद है, बट उसको छोड़कर भी polar parrot मुझे जहुत जादा पसंद है, टैंक mates के बारे में आप लोग को थोड़ा बहुत बता दिया था, सिवरम रख सकते हो, उसके साथ आप लोग African cichlid भी रख सकते हो, क्योंकि polar parrot बहुत ही hardy मचली है, इसके साथ अगर आप लोग hardy मचली रखोगे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, soft मचली भी रखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये सब के साथ घुल मिल जाता है, और एही चीज में आप लोग को बताना चाहता था, कि भाई अगर आप लोग blood rate parrot रखोगे, तो आप लोग aggression face कर सकते हो, आप लोग जरूर मुझे नीचे कमेंट करके बताना, आप लोग किसने जन के पास blood rate parrot है, और आप लोग देखते हो, बहुत जादा fight करता है blood rate parrot, live आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, पहले बोल रहा था कि आप लोग अगर polar parrot लेके आने के लिए सोच रहे हो, तो भाई आप लोग polar parrot के साथ खुद खेल भी सकते हो, मैं अल्रडी करता हूँ, उस type का वीडियो अगर आप लोग चाते हो, तो नीचे जरूर मुझे comment करके बताना, क्योंकि आप लोग polar parrot को फ्लारॉन के तरह गुरूम कर सकते हो, ट्रेन कर सकते हो, ये बहुत कम जन को पता है भाई, देखो भाई, अगर तुम मचली घर पे लेके आ रहे हो न, मचली भी डॉग या कैट्स के तरह आप लोग के साथ घुल मिल जाता है, ये अप लोग को, उसके लिए अप लोग को अनलाईज करना पड़ेगा, थोड़ा समझना पड़ेगा, ये मैं आप लोग को परसनली बोल रहा हूँ, इसके सेपरेट वीडियो अगर आप लोग चाहते हो, तो मैं आप लोग को लाइप प्रूफ दे दूँगा, इकने में क्यूट है, और थोड़ा साई टाइप का है, तो ये थोड़ा हाइडिंग प्लेस जादा पसंद करता है, तो यहाँ पर जैसे वीडियो पर डिया रहा हुआ है, हाइडिंग प्लेस आप लोग इस तरीके से भी कर सकते हो, ओभी मैं आप लोग को इस वीडियो पर दिखाऊंगा, तो ग्रोथ भी आप लोग को साइज वगरा दिखा देना चाहता हूँ, क्यूंकि आप लोग अगर पोलर पेरट के साथ सोच रहे हो, अरवाना रखूँ, जादा बड़ा मचली रखूँ, तो भाई पोलर पेरट को मार भी सकता है, क्यूंकि पोलर पेरट, ब्लाड रेट पेरट के तरह जादा एग्रेसिव नहीं होता है भाई, अगर अप लोग मेरा पुराना सब्सक्राइबर हो, तो पता हुका, मैं कॉंग के साथ अल्रेडी दो पोलर पेरट रखा हूँ, बहुत ही अच्छा फ्रेंड बन चुका है कॉंग का, क्योंकि बहुत ही फ्रेंडली मचली है, मैं जो चीज इस मचली के बारे में जादा पसंद करता हूँ, यह जूंड में रहना पसंद तो करता ही है, उसके साथ-साथ बहुत जादा घुल मिल जाता है दूसरा मचली के साथ, जादा एग्रेसिवनेस नहीं दिखाता है, इसके लिए मुझे बहुत जादा परसनल फेवरिट है पोलर पेरट, और अभी आप लोग को जो चीज में बताना चाहता था, बड़ा मचली के साथ गलती से भी मत रखना, क्योंकि बड़ा मचली इसको निगल भी सकता है, खा भी जा सकता है, क्योंकि इसके साइस के बज़ा से, और एक चीज यहाँ पर अप लोग को जो लाइव मैं बोल रहा था, कितना बड़ा हो सकता है, आज तक यूट्यूब पे ऐसा वीडियो आप लोग को नहीं मिलेगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, पोलर पेरट के साथ थोड़ा हॉर्ण पेरट भी है, बट यहाँ पर जो साइज आप लोग देख रहे हो, इस से बड़ा साइज भाई पोलर पेरट का नहीं होता है, जो मैक्सिमम साइज है इतना सा ही होता है, और आप लोग इसको छोटा टैंक पे भी रख सकते हो, बड़ा टैंक पे भी रख सकते हो, तो एही इसका खासियत है, इसका साइस के वज़ा से. So friends, अभी यहाँ पर आप लोग के दिमाग पे आएगा, तो भाई, मैं कितना फीट टैंक के अंदर पोलाट पैरट रख सकता हूँ, तो देखो भाई, यहाँ पर जो वीडियो आप लोग देख रहे हो, दो फीट के टैंक के अंदर, वेरा पर जो मचली है, दो फीट के टैंक क रख सकते हो, उससे जाधा भी आप लोग रख सकते हो, बट जगर छोटा है तब रखो, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर वीडियो पर दिखा रहा हूँ, बट फ्यूचर पे अगर उसको रखना चाते हो, तो साइस थोड़ा तो बढ़ेगा ना, अभ बहुत ही हाड़ी मचली है, मैं आप लोग को फूली रेकमेंड करूँगा, बट अगर जाधा रखना चाते हो, तो एट लिस्ट 2.5 फीट का टैंक के अंदर रखो, आप लोग के फीश बहुत हेल्दी रहेगा, बहुत साल तक जी जाएगा, क्योंकि इसका लाइफ स्पैन आप लोग मान के चलो, एट टू टेन यर्ज के असपास इसका लाइफ स्पैन है, तो दस साल इजी जी जाता है पोलर पैरट, यह लाइफ स्पैन मुझे परसनली मैं इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं देखा हूँ परसनली बहुत जाधा दिन तक ब्लाड रेट पैरट से भी जाधा पोलर पैरट जी जाता है, तो यहाँ पर आप लोग को एक चीज बताना चाहता हूँ, पोलर पैरट के साथ आप लोग डॉलर फीश भी रख सकते हो, और दूसरा मचली भी रख सकते हो, जो नॉन एग्रेसिव है, ओसकर वगरा भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट एक चीज ध्यान रखना है, जब छोटा रहेगा, तब रखो कोई दिक्कत नहीं है, जब बड़ा हो जाएगा, ओसकर का हैबिट है भाई, छोटा मचली को खा जाना, तो भाई बड़ा ओसकर अगर इसके साथ रखोगे, तो पोलर पैरट को खा जाएगा, तो युक्कि इसका मुह चोटा है, खाना भी बहुत ही कम बतलब खाता है, तो यहाँ पर अगर आप लोग पूछो के, क्या खाना मैं परसनली देता हूँ, मैं 90% जो खाना प्रेफर करता हूँ, ड्राइ टीवी फ्लेक्स वाम तो मैं देता ही हूँ, ड्राइ टीवी फ्लेक्स बहुत जादा पसंद करता है यह वाला फूट, मैं परसनली देखा हूँ, अभी आता हूँ, वाटर क्वालिटी के उपर, कौन से वाटर क्वालिटी के अंदर यह मचली रह जाता है, तो देखो भाई, पहले ही बता दिया हूँ, हाड़ी मचली है, वाटर का टेमपरेचर थोड़ा हाई होना चाहिए, बस, और दूसरा चीज, मैं always सभी मचली फिश की पर को बताता हूँ, कि भाई, पानी का TDS जरूर चेक करो भाई, यह गलती बहुत जन को मैं देखा हूँ, करता है कि भाई, पानी पे नमक डालता ही रहता है, डालता ही रहता है, पानी चेंज क पानी का TDS जरूर मेंटेन करना, आलवेज पानी चेंज करने से बक्ती आप लोग सॉल्ट कभी भी एद मत करना, यह बहुत बड़ा गलती आप लोग कर देते हो, मैं आप लोग को बहुत बढ़ बहुत बढ़ बोला हूँ, और पानी पे क्या मेडिसिन डालना है, ओ, नॉर आप लोग को कम्प्लीट के बरे में बता दिया हूँ, इसके बाद भी अगर आप लोग कुछ भी जीद जानना चाहते हो, इंस्टाग्राम पे कॉन्टेक कर सकते हो, या फी नीचे मुझे कमेंट करेंगे।